Hi friends, welcome हमारे GS India YouTube channels पर। ये हमारा शॉर्ट नंबर 140 है, 140 है और आज का टॉपिक है एनाटॉमी एंड Physiology. काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, ये सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए गए हैं, ये प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन रहेंगे और सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। ऑल स्टेट के जितने भी नर्सिंग एग्जाम्स होते हैं, एनएचएम एग्जाम्स के लिए एंड जो भी कॉलेज के, मेडिकल कॉलेज के, सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के जो भी एग्जाम्स हेल्ड कराए जाते हैं, ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के C H O exams, A N M, G N M, staff nurse के एग्जाम्स के लिए, B S F nursing, AIIMS nursing exams के लिए, PGI nursing exams, MPHW nursing exams के लिए, ESIC nursing exams, public service commission के जितने भी हर एक स्टेट में जो एग्जाम्स हेल्ड किए जाते हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन के नर्सिंग ऑफिसर एग्जाम्स के लिए, army nursing, CRPF nursing, BSF nursing, AIIMS nursing, PGI nursing, all state के जितने भी एनएचएम होते हैं, UPCHO, MPCHO, Rajasthan CHO, Uttarakhand, Maharashtra, Punjab, Kerala, Chhattisgarh, Assam, सभी राज्यों के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा इसका right answer. Question number first ये रहा आपकी स्क्रीन पर। कशेरुक स्तंभ की पहली हड्डी कौन सी है, आपको बताना है। अगर समझ में ना आ रहा हो हिंदी में तो इंग्लिश जरूर पढ़ना है आपको, ठीक है। Which is the first bone of the vertebral column. Vertebral column की पहली हड्डी कौन सी होती है, फर्स्ट बोन पूछा गया है आपको, तो ये पता ही होगा वर्टिब्रल कॉलम की सबसे पहली हड्डी कौन सी होती है, ठीक है। तो कमेंट करके बताएं, ऑप्शन देख लें आप, जो भी राइट आंसर आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है तो ज़रूर बताएं, ना पता हो तो फिर भी आप तुक्का लगाने की कोशिश करें। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। क्या होगा? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। एटलस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एटलस कहा जाता है। Atlas is also called C one. C one means cervical, ठीक है। ये पहली हड्डी होती है, पहली बोन होती है, एटल सी वन को एटलस कहा जाता है, ठीक है। अगर सी वन लिख दिया जाता है तो आप इजीली ध्यान रखें कि हाँ भाई पहले नंबर की है, तो आप बता देते कि हाँ ये कौन सी हड्डी होगी, वर्टिब्रल कॉलम की पहली हड्डी होगी या कशेरुक दंड या कशेरुक स्तंभ की पहली हड्डी होगी। तो आप ध्यान रखेंगे एटलस कहा जाता है सी वन को। Okay, C one is also called the atlas. Okay, अब यहाँ पर कुछ पॉइंट लिखे गए हैं, इन्हें आप देख सकते हैं जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिहाज से, ठीक है। ये लिखा the atlas is the first cervical vertebrae and therefore the abbreviated C one, मतलब इसका जो संक्षेप में नाम होता है सी वन कहते हैं या सर्वाइकल कहते हैं। फिर नेक्स्ट है point, this vertebrae support the skull. ये क्या करती है? आपके खोपड़ी को सपोर्ट करती है, ठीक है। आपके स्कूल को क्या करती है? सपोर्ट करती है। Next point very very important जो एग्जाम्स में पूछा गया, हमने रेड से इसे मार्क किया है यहाँ पर, जैसे the last part of the vertebral column, तो क्या होता है? कॉक्सिक होता। क्या? कॉक्सिक। आप देखिए वर्टिब्रल कॉलम की पहली हड्डी एटलस, जिसे सी वन कहा जाता है, अंतिम हड्डी मतलब लास्ट वाली, तो आप ध्यान रखेंगे कॉक्सिक कहा जाता है। क्या? कॉक्सिक। ये दोनों पॉइंट एग्जाम्स में कई बार पूछे जा चुके हैं, ठीक है।
आप इन दोनों पॉइंट को याद रखोगे। वर्टिब्रल कॉलम की अंतिम लास्ट लिखा है, लास्ट पार्ट कौन सा है, ठीक है, लास्ट पार्ट कौन सा है तो आप ध्यान रखोगे कॉक्सिक, और पहला पार्ट कौन सा है, पहली हड्डी कौन सी है, ठीक है, यहाँ पर पहली हड्डी ध्यान रखोगे, या पहला, पहला सर्वाइकल का पहला पार्ट ध्यान रखोगे, पहली हड्डी ध्यान रखोगे तो आप एटलस ध्यान रखोगे। क्या? एटलस। जैसा कि क्वेश्चन में दिया गया सेम टू सेम दोनों क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है, लेकिन जो नोट पे लिखा है ये क्वेश्चन था, मैंने इसे पॉइंट के रूप में लिखा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आप टू पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से कौन लंबी हड्डी नहीं है? Which of the following is not long bone. आपको बताना है कौन सी लंबी हड्डी का उदाहरण या एग्जाम्पल नहीं है। कमेंट करिए आप अप्रोप्रिएट आंसर जो भी आपको लगता है हाँ ये हो सकता है। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। क्या? Option B is the right answer, sternum, ठीक है। स्टर्नम ये लंबी हड्डी के एग्जाम्पल नहीं, बाकी जो दिए गए सभी लंबी हड्डी के एग्जाम्पल हैं। स्टर्नम क्या है? फ्लैट बोन होती है। कैसी बोन होती है? फ्लैट कहा जाता है। ओके, फ्लैट बोन का ये उदाहरण है। किस शेप में होती है? टी शेप में होती है। कैसी? आपने देखा होगा ये इस तरह होती है टी शेप में, ये स्टर्नम होती है। आप नीचे कुछ पॉइंट लिखे गए हैं, इन्हें आप थोड़ा ध्यान दें क्या क्या मेंशन किया गया नीचे। ये लिखा है your sternum, आपके sternum is the T shape flat bone. कैसी होती है ये? जो रेड वाला पार्ट है ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। That's located in the middle of your chest, आपके चेस्ट के बीच में स्थित होती है। नेक्स्ट है it protect your heart and lungs, इसका काम क्या होता है? ये आपके हृदय और लंग्स को प्रोटेक्ट करती है। फिर नेक्स्ट है your ribs are also the flat bones, आपका जो रिब्स होता है, पसलियाँ, ये भी क्या है? फ्लैट बोन का उदाहरण होती है। ओके, आपके रिब्स भी फ्लैट बोन का उदाहरण है और इन्हीं से कनेक्टेड होता है, ठीक है। स्टर्नम मिड वाली, ठीक है, स्टर्नम भी क्या है, एक तरह की फ्लैट बोन है। मान लो कि अगर स्टर्नम ना पाई जाती और कोई आपके छाती पर या आपके सीने पे मार देता तो आपका जो हृदय है ना, दिल, ये बाहर आ जाता, जो फेफड़े हैं ना ये भी बाहर आ जाते थोड़ी देर दौड़ने पर। स्टर्नम और ये जो कवच होता है ना रिब्स का, ये क्या करता है, इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। अगर ये ना होता ना तो कभी हार्ट बाएं आता कभी दाएं पहुंच जाता, ठीक है। और अगर कभी कभी आप लड़ जाते ना, कोई एक मुक्का मार देता है यहाँ पर, समझे, तो बाहर ही आ जाता। इसलिए ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। It protect your heart and lungs, ये आपके लंग्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है और आपके हार्ट को। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है आपकी स्क्रीन पर question number three. Question number three पढ़ें फिर आंसर बताएं। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में शरीर की सबसे बड़ी तंत्रिका है। In the following is the largest nerves in the body, कौन सी है आपको बताना है राइट आंसर। कमेंट करें आप, नहीं आ रहा तो भरसक प्रयास किया करें आप तुक्का मारने का, ठीक है, इससे आपकी चेष्टा बढ़ेगी। <laughs> ऑप्शन बीस का राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन बीस का राइट आंसर होगा। ये लिखा है साइटिक, साइटिक नफ्स होती है और ये क्या होती है, सबसे लंबी तंत्रिका होती है, सबसे लंबी नफ्स होती है, ठीक है, बॉडी की। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट है, इसे समझ लें आप। ये लिखा है साइटिक, Nerves is the largest and longest. क्या लिखा है? लार्जेस्ट भी लिखा है, लॉन्गेस्ट लिखा है। Nerves in the human body, human body की, मनुष्य के शरीर की सबसे लंबी, ठीक है, और सबसे बड़ी नफ्स कौन सी है? साइटिक नफ्स है। ओके, तो ध्यान रखेंगे आप इसे, ये स्पाइनल कॉर्ड के बेस से स्टार्टेड होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर आप चौथा पढ़ें फिर आंसर बताएं। आंख की सबसे भीतरी परत कहलाती है, the inner most layer of the eye is called as. आपको बताना है क्या कहलाती है, कमेंट करके बताएं जो भी राइट आंसर आपको लग रहा है कि हाँ ये हो सकता है। आंख की सबसे भीतरी परत कहलाती है, जल्दी से कमेंट करें अपने आंसर, कमेंट करें राइट आंसर जो भी है। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा क्या? रेटिना, ठीक है, रेटिना इसका राइट आंसर होगा। आंख की सबसे भीतरी परत या the inner most layer of your eyes is retina. Okay, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question number five. Question number five पढ़ें फिर आंसर बताएं। ये लास्ट क्वेश्चन है। गुर्दे को रक्त की आपूर्ति करने वाली धमनी है, आपको बताना है कौन सी है। The artery that supplies blood to kidney, उस आर्टरी का, उस धमनी का नाम बताओ जो किडनी को ब्लड सप्लाई करती है, किडनी को ब्लड देती है, ब्लड पहुंचाती है। कमेंट करें अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आप राइट आंसर देखें जो आपको लग रहा है तो आप बता सकते हैं, वरना आप तुक्का लगाने की कोशिश करें। तुक्का का मतलब आप अपना आईक्यू इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, इसे गलत वे में ना लिया करें आप लोग, ठीक है, क्योंकि आप लोग बहुत सेंसिटिव हैं, कोई भी केस को तुरंत इधर उधर घुमा देते हो। इसका जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन डी होगा। क्या? Option D, renal. रेनल्स जो आर्टरी होती है ये क्या करती है? हार्ट से किडनी को ब्लड सप्लाई करती है, ठीक है, ब्लड सप्लाई करती है किडनी को। अगर बात की जाए जो रेनल वर्ड यहाँ पर दिया गया ना, रेनल का किसी ना किसी प्रकार से जो संबंध होता है वो किडनी इससे, किडनी से ही होता है, या इसके लिए जो टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है रेनल्स भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ब्लड सप्लाई करने के लिए किसमें? किडनी में। ओके, तो ध्यान रखेंगे। अब एक दो पॉइंट लिखे गए, इन्हें आप ध्यान रखें। ये लिखा है the renal artery are large blood vessels, एक बड़ी ब्लड वेसल्स होती है डेट कैरी, जो कैरी करती है blood from your heart to your the kidney, ठीक है। आप जो जो ब्लड क्या होता है आप कैरी करती है फ्रॉम the heart, heart मतलब हृदय से टू your kidney, आपकी किडनी को और लेके जाती है या आपकी किडनी को और पहुंचाती है, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं रेनल आर्टरीज कितनी होती हैं, दो आर्टरीज होती हैं, कितनी? एक लेफ्ट एक राइट, ठीक है, एक लेफ्ट होती है एक राइट होती है, दो होती हैं। You have to two renal arteries. Okay, तो रेनल का संबंध भी किससे होता है? किडनी से होता है। इस तरह भी थोड़ा बहुत याद रखोगे ताकि आपको इन फ्यूचर याद रहे। ओके, तो यहाँ पर देख लें, गुर्दे को जो रक्त की आपूर्ति करती या वृक्क भी इसी को कहा जाता है, ठीक है, किडनी। तो आप ध्यान रखेंगे रेनल आंसर सही होगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पर नए हैं इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और जो लोग हमारे नोट्स परचेज करना चाहती हैं, नीचे हमारा व्हाट्सएप नंबर मेंशन किया जाएगा कमेंट बॉक्स में, वो लोग अपना नाम पता एड्रेस मेंशन करेंगे, कमेंट बॉक्स में नहीं, ठीक है, व्हाट्सएप में। समझ में आई बात?
क्योंकि बहुत से लोग तो अपना पूरा एड्रेस कमेंटी बॉक्स में दे देते हैं, ठीक है। नहीं, जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है इसे आप अपने मोबाइल्स में सेव करेंगे। सेव करने के बाद अपना नाम लिखेंगे, आप किस डिस्ट्रिक्ट से या किस स्टेट से हैं, ठीक है, और आपने कौन सा कोर्स किया है, ये सारी बातें मेंशन करेंगे, जिससे कि हमें थोड़ी सी मतलब इजी हो जाता है हमारे लिए। आप ये समझें, जैसे कि मैं ग्रुप में भी अगर ऐड करता हूँ ताकि कुछ डाटा होता है जो इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए, जो स्टूडेंट डिटेल्स पढ़ना चाहते हैं, डिटेल्स में पढ़ना चाहते होते हैं, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, तो उनके लिए वहाँ पर हम ग्रुप में भी उन्हें ऐड करते हैं ताकि वो वेबसाइट में हमारी पढ़ सकें। ओके, तो इसलिए सभी पॉइंट्स आप ज़रूर सेंड किया करें, कमेंट बॉक्स में नहीं, आप हमारे व्हाट्सएप नंबर में सारी पॉइंट्स ज़रूर सेंड करेंगे। ओके, नीचे हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया जाएगा। चलते हैं हम, जल्दी आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care.